हलो व्योर्स, वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल क्रह सुनाली दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गार्लिक हैर ओईल और यह हैर ओईल आपके बालों का तूपना रोक कर आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है और यह ओईल खास करके बालनेस या अलपेशिया से परिशान लोगों के लिए है और यह ओईल गंजेपन की प्रबलम को बहुती एफेक्टिव तरीके से दोर करता है परन्तु आगे पढ़ने से पहले दोस्तों यदि आपने मेरे इस ग्रहसनाली यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नएने अप्लोड के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें और यह जानकारी पसंद आने पर निचे थम सब के बटन पर क्लिक करके इसे लाइक जरूर कीजेगा और मुझे कबंड करके जरूर पताईएगा कि यह जानकारी आपको कैसी लगी इस हैर ओल को बनाने के लिए आपको चाहिए एक कप सरसों का तेल यानि मस्टर्ड ओल और एक चमच दाना मेथी और तीसरा इंग्रेडियन्ट है 7-8 लहसुन की चिली हुई कलिया इस hair oil को बनाने के लिए सबसे पहले एक pan में एक cup mustard oil को गरम होने के लिए रख दें जब ये तेल गरम होने लग जाए तब इसमें एक चमच दाना में थी और 7-8 लहसुन की कलियों को डाल कर बिल्कुल कम आज पर लहसुन की कलियों के जल जाने तक इसे पका लें जब ये तेल पक करके तयार हो जाए तब इसे ठंडा होने के लिए रख दें और जब ये तेल अच्छे से ठंडा हो जाए तब किसी काच के air tight container में इसे store करके रख लें अब रात को सोने से पहले इस ओईल से आप अपने बालों में 5-7 बिनिट के लिए हलके हाथों से सर्क्लोर मोशन में कुछ देर तक मसाज कीजिए और अगले दिन अपने बालों को अपने मन पसंद शैंपू से दो करके साफ कर लें सर्सों का तेल का इस्तमाल बहुत ही पुराने समय से लंबे बालों के लिए इस्तमाल किया जाता रहा है और ये oil बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में बहुत helpful है क्योंकि इसमें iron, calcium, magnesium बहुत ही अधिक मात्रम में पाय जाता है और इसमें beta carotene होता है जो बालों को healthy वर shiny बना इसमें antifungalcone होते हैं जो scalp में होने वाली सभी impurities को दूर करता है ये बालों को लंबा बनाने में बहुत help करता है इसमें iron, mineral और vitamin होते हैं जो हमारे बालों की length को बढ़ाते हैं scalp में blood circulation को भी इंप्रूव करता है इस hair oil में vitamin C, vitamin B1 और B2 होते हैं जो healthy hair growth को इंप्रूव करते हैं एक research की अनसार ये जिसेर में बाल छंडे की कारण गोल गोल निशान हो गए हैं तो वहाँ पर भी ये नए बाल उगाने में बहुत मदद करता है तो दोस्तों यह था मेरा आज का ग्रह सुनाली नुसका मुझे उमीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो information को जाद से जाद शेयर कीजिए ताकि और भी अधिक लोग इसका पैदा उठा सकें धन्यवाद